दोस्तों सबसे पहले आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel CrazyGyaan पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप सभी के फ़ोन में अगर Camera है और कैमरे में वो जो बटन होता है जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन से फ़ोटो वगैरह खींचते हैं, तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को कैमरे की पांच ऐसी इंपॉर्टेंट और सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं, जिन ट्रिक के बारे में आप सभी को बिल्कुल भी नहीं पता होगा। और जब इन ट्रिक को, इन setting को आप अपने फ़ोन के कैमरे में करेंगे ना, तो आप सभी को दस गुना मजा आने वाला है। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये पांचों setting कौन सी है, ट्रिक कौन सी है, किस तरीके से इन setting को आप अपने फ़ोन के कैमरे में कर सकते हैं, तो चलिए अब जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को Like नहीं किया तो वीडियो को एक Like आप जरूर से कर दीजिए। इस चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को भी आप जरूर से SUBSCRIBE कर लीजिए। बगल में आप सभी को इस घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर लेना है। इसके बाद इस वीडियो को आप चाहो तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे शेयर भी जरूर से कर सकते हैं, ताकि उन्हें भी इन setting के बारे में पता चल सके। इसके बाद आप सभी को नीचे आके एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है और कमेंट करके आप सभी को बताना है कि ये सारी setting आप सभी को कैसी लगी। तो चलिए अब मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ कौन सी setting है और किस तरीके से इन setting को आप अपने फ़ोन के कैमरे में कर सकते हैं। दोस्तों जो हमारी पहली setting है, ये setting आप सभी के फ़ोन के लिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। जब भी आप एक नया फ़ोन खरीदते हैं या फिर आप सभी के पास एक कैमरे वाला फ़ोन होता है ना, तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरे से photo खींचते हैं तो उस photo का जो साइज़ होता है इतना सा होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस साइज़ को कहते हैं फोर बाई थ्री, ठीक है। तो इतने ही साइज़ में आपके फ़ोन का जो Camera है photo खींचता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन का जो Camera है आपके फुल स्क्रीन साइज़ के यहाँ पर photo ले, तो इसके लिए आप सभी को क्या करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए आप सभी को अपने फ़ोन के कैमरे की setting में चले जाना है, ठीक है। जैसे ही आप अपने फ़ोन के कैमरे के setting में आएंगे तो यहाँ पर आप सभी को नीचे चले आना है और यहाँ पर आप सभी को अपने फ़ोन के कैमरे में setting में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Camera फ्रेम, ठीक है। तो इसके ऊपर आप सभी को क्लिक कर देना और यहाँ पर दोस्तों जितना भी हाई रेजुलेशन होगा ना, इसको आप सभी को सेलेक्ट कर लेना है। तो आप सभी के बाय डिफॉल्ट फोन में यहाँ पर फोर बाई थ्री सेट होता है, तो यहाँ पर जितना भी ज्यादा नंबर होगा उसके ऊपर यहाँ पर आप सभी को सेट कर देना है। उसके बाद जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरे से photo खींचेंगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन का जो Camera है आपके फ़ोन के फुल स्क्रीन में photo को खींचने वाला है। तो चलिए अब मैं आपको दूसरी setting के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों ये जो हमारी दूसरी setting है, ये setting कुछ लोग अपने फ़ोन में कर भी सकते हैं और कुछ लोग अपने फ़ोन में नहीं भी कर सकते। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले photo दिखाना चाहूँगा। जब भी आप एक फ़ोन खरीदते हैं, कैमरे वाला फ़ोन खरीदते हैं, तो आप सभी ने देखा होगा कि आप अपने फ़ोन में जो भी photo लेते हैं तो उसके नीचे इस तरीके से लिखा हुआ आ जाता है कि ये इस कैमरे से लिया गया है, डुअल Camera है या फिर फोर Camera है या फिर थ्री Camera है, वो यहाँ पर लिखा हुआ आ जाता है। अगर आप नहीं चाहते कि आपके photo में ये चीज़ लिखी हुआ है या फिर आपके फ़ोन का जो नाम है वो लिखा हुआ है, तो इसके लिए आप सभी को क्या setting करनी है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए आप सभी को वापस से थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करके अपने कैमरे की setting में चले जाना है और कैमरे की setting में आने के बाद यहाँ पर आप सभी को नीचे आना है। अब यहाँ पर आप setting में देखेंगे तो यहाँ पर डिवाइस वाटरमार्क करके एक ऑप्शन होगा जो ऑन होगा, ठीक है। तो इसको आप सभी को बंद कर देना है। अब इसको जैसे ही बंद करेंगे उसके बाद जो भी photo आप अपने फ़ोन के कैमरे से खींचेंगे तो यहाँ पर मैं आपको एक photo दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी यहाँ पर आप देख सकते हैं डिवाइस वाटरमार्क करके कोई भी ऑप्शन यहाँ पर नहीं आया। तो इस तरीके से ये भी setting आप अपने फ़ोन के कैमरे में कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको तीसरी setting के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों ये जो हमारी तीसरी setting है, इस setting का इस्तेमाल करके आपके पास कोई भी कैमरे वाला फ़ोन है, उस कैमरे वाले फ़ोन से आप जो भी photo खींचेंगे ना, वो हाई रेजोल्यूशन की हाई क्वालिटी में खींच सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो photo है कितनी हाई क्वालिटी में यहाँ पर खींची गई है, जबकि मेरे फ़ोन का जो Camera इतना ज़्यादा खास नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों इस setting को करने के लिए आप सभी को क्या करना है, इसके लिए वापस से आपको अपने फ़ोन के कैमरे की setting में चले जाना है और यहाँ पर आप सभी को नीचे नीचे आ जाना है, ठीक है। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप सभी को आपके फ़ोन के कैमरे की setting में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस ऑप्शन का नाम है Picture quality. अब यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ये स्टैंडर्ड सेट होता है, तो इसके ऊपर आप सभी को क्लिक करना और यहाँ पर आप सभी को हाई सेट कर देना है। हाई सेट करने के बाद दोस्तों होगा क्या कि आप अपने फ़ोन के कैमरे से जो भी photo लेंगे वो हाई क्वालिटी में आपके फ़ोन में खींचने वाली है और उसकी जो Picture quality है वो भी हाई हो जाएगी। तो इस तरीके से ये setting भी आप अपने फ़ोन के कैमरे में जरूर से करके रख सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको नंबर चार setting के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों ये जो नंबर चार setting है, ये setting आप सभी के फ़ोन के कैमरे के लिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। दोस्तों आप सभी ने देखा होगा कि जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरे से आप सेल्फी खींच रहे होते हैं या फिर किसी की भी photo खींच रहे होते हैं, तो आजकल हमारे फ़ोन की जो स्क्रीन है काफ़ी बड़ी हो गई है, जिसके चलते ये जो कैमरे का बटन होता है इस तक हमारी उंगली नहीं पहुंचती, हमारा जो अंगूठा है वो ठीक से नहीं पहुंचता। और जब तक हम उस photo को खींचते हैं, इसके ऊपर क्लिक करके खींचते हैं ना, तब तक वो जो photo है खराब हो जाती है, फिर धुंधली हो जाती है। तो इसका भी सोल्यूशन आप अपने फ़ोन के कैमरे की setting में कर सकते हैं। तो इसके लिए आप सभी को क्या करना है, ताकि आपकी जो photo है सिर्फ एक क्लिक में अच्छी खासी क्लिक हो जाए, तो इसके लिए सिंपली आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। आप सभी को अपने फ़ोन की कैमरे की setting में चले आना है और यहाँ पर आप सभी को नीचे आके यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Fingerprint shutter का। इसको आप सभी जैसे ऑन कर देंगे उसके बाद आपके फ़ोन में जो भी फिंगरप्रिंट सेंसर है उसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जो भी photo है एक क्लिक में खिंच जाएगी। आप सभी को अपने फ़ोन के कैमरे बटन तक अपनी उंगली को ले जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इस setting को भी आप अपने फ़ोन के कैमरे में जो से कर लीजिएगा। तो चलिए अब मैं आपको अपने आखिरी और पांचवें setting के बारे में बता देता हूं। तो चलिए मैं आपको जल्दी से अपने आखिरी और पांचवें setting के बारे में बता देता हूं। दोस्तों ये जो हमारी आखिरी setting है, ये जो हमारी पांचवी setting है, इस setting को आप अपने फ़ोन के कैमरे में जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि इस setting को अगर आप अपने फ़ोन के कैमरे में कर लेते हैं उसके बाद जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरे से रात में photo खींचेंगे ना, तो उस photo की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आने वाली है, काफ़ी ज़्यादा क्लियर आने वाली है। आप सभी ने देखा होगा कि जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरे से रात में या फिर लो लाइट में, कम रोशनी में photo खींचते हैं तो उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं आ पाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि जब भी आप रात में कम रोशनी में कोई भी photo खींचें उसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया आए, तो इसके लिए सबसे पहले आप सभी को क्या करना है, इसके लिए आप सभी को थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है और आप सभी के फ़ोन में चांद वाला ऑप्शन होगा, ठीक है। तो इसको आप सभी को सबसे पहले ऑन कर देना है। इसको ऑन करने के बाद आप सभी को अपने फ़ोन की setting में जाना है, यहाँ पर आप सभी को थोड़ा सा नीचे आ जाना है और यहाँ पर आप सभी के फ़ोन के कैमरे में एक ऑप्शन आप सभी को देखने को मिल जाएगा इनहेंस लो लाइट photo, ठीक है। तो इसको आप सभी को ऑन कर देना है। अब इसको जैसे आप ऑन करेंगे उसके बाद जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरे से रात में photo लेंगे ना, तो उसकी जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया आने वाली है, चाहे वहां पर कम लाइट ही क्यों ना हो, उसकी क्वालिटी काफी गजब आने वाली है। तो इन सारी setting को आप अपने फ़ोन के कैमरे में जरूर से कर लीजिएगा। अगर आप अपने फ़ोन के कैमरे से photo वगैरह खींचते हैं तो इन setting को आप अपने फ़ोन के कैमरे में जरूर से कर लीजिएगा। Thank.